एम्परर, बादशा, उसे उन्हें किसी भी नाम से बुलाईए, इस राइटे एंटे टॉप्ट। अगर आपको एक्षन देखना है, तो उसके लिए जवान आ रही है, दोस्तों पठान जवान के बाद दंकी शाहरुख के करियर को और भी आगे लेकर जाने वाली है, दंकी में इमोशन्स तो भरपूर होगा, लेकिन इसकी स्टोरी और ज्यादे रही है, अच्छी होगी, पठान जवान में सिर्फ एक्षन दंकी की स्टोरी एक अलग लेवल पर होगी, इसका अंदाजा आप हिरानी की पिछली फिल्में देख कर लगा सकते हैं, नाट इंचुरा सिपाख, इस फिल्म काफी बड़े एक्टर देखने को मिलेंगे, जिसमें विक्की कौशल बोमन इरानी जैसे एक्टर शामिल है, वही डंकी को इस बार ओवर्सीज में हॉलिवूड से टक्कर करनी पड़ रही हैं, जिससे अमेरिका कलेक्शन पर फर्क पड़ेगा, अलाकि आस्ट्रेलिया और यूरोपिय देशों से इस बार दंकी जवान से भी ज्यादा कमाई कर सकती है, वही दुबई में भी शाहरूख की फिल्म काफी आगे जाएगी, दोस्तों हर वीडियो की तरहे इस वीडियो में भी आप लोगों के लिए एक सवाल हैं कि सालार या डंकी में आप सबसे ज्यादा इंतजार किस फिल्म का कर रही हैं?